Zaika India ka YouTube channel पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कम मेहनत में, कम समय में और झटपट बहुत ही आसानी से बनने वाले aloo ke kabab की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। aloo ke kabab बनाने के लिए हमने यहाँ पर मीडियम साइज़ के छः उबले हुए आलू लिए हैं और इन आलूओं को उबाल कर हमने छील लिया और पोटैटो मैशर से अच्छे से मैश कर लिया। और इसमें हम ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ की कद्दूकस की हुई प्याज। प्याज को कद्दूकस करने के बाद हाथों से निचोड़ कर इसका सारा पानी निकाल देंगे, फिर हम इसमें ऐड करेंगे। और ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया और तीन टेबलस्पून बारीक कटे हुए पुदीने के पत्ते। और इसी के साथ हमें इसमें ऐड करना है एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट, एक टीस्पून कद्दूकस किया हुआ अदरक और बारीक कटी हुई दो छोटी हरी मिर्च। हमने यहाँ पर तीखी हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। इसी के साथ हमें इसमें ऐड कर देनी है एक टीस्पून चिली फ्लेक्स, स्वाद अनुसार नमक। हमने एक टीस्पून नमक लिया है, हाफ टीस्पून गरम मसाला, हाफ टीस्पून जीरा पाउडर, एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर और एक टीस्पून दरदरा पिसा हुआ धनिया पाउडर। इसका इसमें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। तो साबुत धनिए को हमने मिक्सी में थोड़ा दरदरा ही पीसा है। अगर आपके पास ना हो तो आप एक टीस्पून धनिया पाउडर ऐड कर दें। और अब हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबलस्पून नींबू का रस। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा अवेलेबल ना हो तो आप तीन टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर ऐड कर दें। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। सारी चीज़ों को हमने आलू के साथ अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें से टिक्कियाँ बनाएंगे। तो हाथों को तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेकर इस तरह हमें इसे टिक्की का शेप दे देना है। हम यहाँ पर मीडियम साइज़ की टिक्कियाँ बना रहे हैं। आप थोड़ी छोटी साइज़ की या फिर बड़ी साइज़ की टिक्की भी बना सकते हैं। और इसी तरह हमें बाकी की टिक्की बनाकर तैयार कर लेनी है। अब हमें आलू की टिक्की को डीप करने के लिए बेसन का एक घोल बना लेना है। तो हमने एक कप बेसन लिया है और इसमें हम एक चौथाई टीस्पून अजवाइन हाथों से क्रश करते हुए ऐड करेंगे। अगर आपको अजवाइन का फ्लेवर पसंद ना हो तो आप इस स्टेज पर एक चौथाई टीस्पून जीरा पाउडर ऐड कर दें। हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर। तो पहले हम इन पाउडर्ड मसालों को बेसन के साथ अच्छे से मिला लेंगे।
और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे और इसका बिल्कुल परफेक्ट घोल बनाकर तैयार कर लेंगे, जिसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना हो। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, इसे अच्छे से मिलाएंगे और फिर थोड़ा पानी ऐड करेंगे। इस तरह हमें इसका बिल्कुल स्मूथ घोल बनाकर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर हमारा घोल बनकर तैयार है। एक कप बेसन के घोल के लिए हमने एक कप पानी का इस्तेमाल किया है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कि हमने इसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखा है और ना ही ये ज़्यादा पतला है। और इस स्टेज पर हम इसमें थोड़े से हरे धनिए के पत्ते ऐड कर देंगे। तो तीन टेबलस्पून हमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करके अच्छे से मिला लेना है। और अब हमने इसे फ्राई करने के लिए तेल गरम कर लिया है। तेल हम ज़्यादा गरम नहीं करेंगे, मीडियम हॉट होना चाहिए। अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखेंगे और हमने जो आलू की टिक्की बनाई है उसे हमें बेसन के घोल में डीप करना है। दोनों तरफ इस पर घोल अच्छे से अप्लाई करने के बाद तुरंत ही हम इसे तेल में डालकर फ्राई करेंगे। वैसे आप इसे आलू की कटलेट, आलू की टिक्की भी कह सकते हैं, लेकिन इसके बनाने का तरीका थोड़ा बहुत कबाब से मिलता जुलता है, इसलिए हम इसे aloo ke kabab ही कहेंगे। तो इसी तरह हमें सारी टिक्कियों को घोल में डीप करते हुए तेल में ऐड करते जाना है और इसे हम मीडियम फ्लेम पर तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये एक तरफ से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो तीन से चार मिनट तक एक तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक हमने इसे फ्राई कर लिया और अब हम इसकी साइड को चेंज कर देंगे और दूसरी तरफ से भी हमें इसे मीडियम फ्लेम पर तब तक फ्राई करना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। आलू की टिक्की, कबाब या फिर कटलेट जो भी कहें, अच्छे से फ्राई होने के बाद हम इनको तेल में से निकाल लेंगे। और इसी तरह हमें बाकी के कबाब को बेसन के घोल में डीप करके मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लेना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो आलू से बनने वाले इतने मज़ेदार कबाब की रेसिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और आप इसे स्पेशल रमज़ान में इफ्तार के वक्त ट्राई कर सकते हैं या फिर एज अ स्नैक आप इसे घर पर बनाकर खा सकते हैं। बच्चों के लिए टिफ़िन बॉक्स में भी आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो वो बहुत ही शौक़ से खाएंगे। सिंपल सी रेसिपी है और बहुत ही आसान है, लेकिन टेस्ट में बहुत ही लाजवाब। आप इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस ज़रूर से शेयर करें। और आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान और सिंपल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।